हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे। आज मैं आप लोगों को अरबी के पत्तों के पतौड़ बनाना बताऊंगी। कुछ लोग इसको patra, रिकवच या आलू बड़ी भी बोलते हैं। हर स्टेट में इसको अलग अलग नाम से बोला जाता है। मैं तो इसको अरबी के पकौड़े ही बोलती हूँ और ये बारिश के मौसम में बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो चलिए बिना कोई देर किए हुए फटाफट देख लेते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने अरबी के पत्ते ले लिए हैं, इस तरह से दिखते हैं और मैंने इसको अच्छे से पहले वॉश कर लिया है। और इसके पीछे के साइड जो आप ये मोटी डंठल देख रहे हैं, इसको निकालना ज़रूरी होता है। तो आप एक नाइफ़ की हेल्प से देखिए इस तरह से धीरे धीरे करके पूरे इसकी डंठल को निकाल देना है। इसको निकालना ज़रूरी होता है मोटी डंठल को, वरना फिर इसके पतौड़े आसानी से नहीं बन पाते हैं। तो इसी तरह से आपको सारे पत्तों के डंठल निकाल देने हैं। देखिए मैं एक और इस तरह से आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए करीब से इसको इस तरह से निकाल देना है पूरा। और थोड़ा बहुत जो फट भी जाए तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन केयरफुल्ली आप निकालेंगे तो आसानी से ये निकल जाएगा। और अब इसका दूसरा स्टेप ये है कि पत्ते को उल्टे की तरफ रखकर इसकी जो जो नर्व्स होती हैं, महीन महीन जो नसें होती हैं, इस तरह बेलन की हेल्प से इस तरह प्रेस कर देंगे तो ये एक फ्लैट पत्ते जैसा हो जाएगा। तो जब हम लोग इसको पतौड़ बनाएंगे, फोल्ड करेंगे तो ये आसानी से हो जाता है। तो आप लोग एक एक स्टेप को फॉलो करिएगा तो बहुत ही आसानी से पहली बार में आपके बहुत ही परफेक्ट पतौड़ बन के तैयार हो जाएंगे। देखिए अब इसी तरह से सारे पत्तों को बेलन की हेल्प से प्रेस कर लेंगे। तो अब चलते हैं तीसरे स्टेप के तरफ। इसके लिए एक अच्छा सा घोल बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कप भर के बेसन लिया है। इतने पतौड़ के लिए एक कप बेसन काफ़ी होगा। और यहाँ पर मैंने हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डाला है टेस्ट और एक अच्छे कलर के लिए। और वन टीस्पून भर के यहाँ पे रेड चिली पाउडर डाल देंगे। थोड़ी सी अजवाइन है, इसको अच्छे से क्रश करके डाल देना है। थोड़ी सी हींग डाली है और यहाँ पर ये अमचूर पाउडर डाला है। अमचूर पाउडर डालने से गले में ख़राश नहीं होती है। थोड़ी सी इसमें यहाँ पे खटाई डालना ज़रूरी होता है। और ये पिसा गरम मसाला डाल दिया है और टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे नमक डाल देंगे। और अब इसमें वन टीस्पून भर के अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था, इसको इसमें डाल देना है। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है पतौड़ में, तो इसको आप लोग ज़रूर से डालिएगा। और यहाँ पर मेरे पास सफ़ेद तिल थे तो मैंने इसको भी इसमें डाल दिया है, पर ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो अब इसका हम लोगों को एक घोल तैयार कर लेना है, पर हाँ ध्यान रखना है कि इसमें पानी थोड़ा-थोड़ा करके ही डालेंगे, क्योंकि हमको बहुत पतला इसका घोल नहीं रखना है, ना ही बहुत ज़्यादा थिक रखना है, ना ही बहुत ज़्यादा पतला।
तो पानी को थोड़ा सा ध्यान से ही डालना है और काफ़ी अच्छे से इसको बेसन को फेंट लेंगे, जिससे कि जब इसके पतौड़ बनाएँ तो काफ़ी सॉफ्ट बनेंगे। देखिए इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी रखनी है। तो चलते हैं, अब इसको लगाना शुरू करते हैं। तो ये ध्यान रखिएगा, पत्ते को हमको उल्टे की तरफ़ बेसन अप्लाई करना है, सीधे की तरफ़ नहीं लगाना है। तो इस तरह से पलट के पूरे में हम लोगों को अच्छे से बेसन को अप्लाई कर देंगे। देखिए इस तरह से जिस डायरेक्शन में पत्तियों की वेंस बनी हुई है, उसी डायरेक्शन में इस तरह से लगाएँगे तो पत्ते फटते भी नहीं है। अब दूसरे पत्ते को हम लोगों को डायरेक्शन चेंज कर देना है। देखिए सारे पत्तों में बेसन को काफ़ी अच्छे से लगा देना है, तभी इसमें अच्छा टेस्ट भी आएगा। ये अरबी के पत्ते किसी भी सब्ज़ी वाली शॉप में आपको आसानी से मिल जाएँगे। और ये पत्ते तो हमारे अपने गार्डन के हैं तो ये देखिए आपको कुछ पत्ते बड़े और कुछ छोटे दिख रहे होंगे, पर इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है टेस्ट में, लेकिन आप जब लाइएगा तो एक ही साइज़ के ले आइएगा। बस ये आसानी से बन जाएँगे और वैसे कोई बात नहीं होती है। और मैं यहाँ पर टोटल मेरे पास आठ पत्ते हैं तो मैं चार चार का पेयर बनाऊँगी और इतना ही इसके लिए काफ़ी होता है। तो देखिए सारे पत्तों में बेसन अच्छे से अप्लाई हो गया है। अब आप देखिए इधर से कॉर्नर से इसको इस तरह से फोल्ड करना है और उस पर भी बेसन अच्छे से लगा देना है। तो दोनों कोने से हम लोगों को इस तरह से फोल्ड करेंगे और उसमें बेसन अप्लाई कर देंगे कुछ इस तरीके से। और बस अब इधर से उठा के इसको इस तरह से फोल्ड करना है और यहाँ पर भी बेसन लगा देना है जिससे कि ये अच्छे से फोल्ड हो जाए और चिपक जाए। बस इसको धीरे धीरे करके देखिए इस तरह से फोल्ड करते चले जाएँगे और ये काफ़ी अच्छे से बंडल जैसा बन जाता है। ये देखिए कितना अच्छा एक पतौड़ बनके तैयार हो गया है और इसके साइड में भी थोड़ा बेसन लगा देते हैं। जब इसको इस स्टीम करेंगे तो ये फिर इसका मुंह खुलेगा नहीं, तो इसलिए यहाँ पर साइड में बेसन लगा देंगे। और मैंने यहाँ पर देखिए दोनों पतौड़ बना के तैयार कर लिए हैं। तो चलते हैं अब इसको हम लोग स्टीम कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में दो कप के करीब पानी डाल दिया है। और अब देखिए इस तरह से कोई छन्नी ले लेनी है और उसको ग्रीस कर लेंगे। ग्रीस कर लेने से पतौड़ जो है वो बर्तन में चिपकेंगे नहीं। और बस इसमें जो हम लोगों ने तैयार करके रखा था पतौड़ उसको रख देंगे और इसको ढक के आठ से दस मिनट तक हम लोग इसको स्टीम करेंगे और फ्लेम को यहाँ पर मीडियम ही रखना है। तो पतौड़ को स्टीम होते हुए दस मिनट हो चुके हैं। अब चलते हैं इसको चेक कर लेते हैं। देखिए अभी काफ़ी अच्छे से ये स्टीम हो चुका है और कितनी आसानी से निकल भी आया है।
तो फ्रेंड, जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तब आप इसको कट करिएगा और एक तेज़ नाइफ़ के हेल्प से करिएगा जिससे कि अच्छे शेप में कट जाए और थोड़ा मोटे ही काटिएगा, बहुत पतले इसको कट नहीं करना है। देखिए कितने आसानी से ये कट हुआ जा रहा है और देखिए कितने अच्छे ये बन के तैयार हुए हैं, अंदर तक एकदम स्टीम हो गए हैं, बहुत ही परफेक्ट बने हैं। और आप लोग चाहें तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं, पर मैं यहाँ पर इसको फ्राई करूँगी। फ्राई करने से इसका टेस्ट और अच्छा हो जाता है। तो चलते हैं फटाफट इसको फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक पैन में मैंने थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल लिया है। जी हाँ, मैं इसको शैलो फ्राई करने वाली हूँ। आप चाहें तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं, दोनों तरह से इसको फ्राई किया जा सकता है। बट फ्रेंड्स, यहाँ पर थोड़ा हेल्थ को भी तो ध्यान में रखा जाता है, तो इसलिए मैं शैलो ही फ्राई करूँगी। पैन में एक एक करके पतौड़ डाल देंगे और जितने आसानी से आ जाएं उतना ही डालना है, क्राउडेड नहीं करना है। और फ्लेम को यहाँ पर मीडियम रखेंगे और जब एक तरफ से ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो इसको हम लोग को पलट देना है और थोड़ा केयरफुली करना है कि ये खुले नहीं। जब ये एक तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाए तो इसको पलट के दूसरी तरफ से भी हम लोगों को गोल्डन फ्राई कर लेना है। तो फ्रेंड्स, पहले मुझे लगता था कि ये अरबी के पकौड़े या पतौड़े जो भी है वो कैसे लगते होंगे टेस्ट में, पर यकीन मानिए जब मैंने बनाया तो सबका ये पहला मनपसंद एकदम बन गया। बहुत ही लाजवाब बनता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं ये खाने में। और जब आप ये बनाएंगे ना तो आप सारे पकौड़े इसके आगे भूल जाएंगे, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त बन के तैयार होते हैं। तो एक बार आप लोग इसको ज़रूर से ट्राई करिएगा। तो लीजिए यहाँ पर अरबी के पत्तों के पतौड़ बन के तैयार हो गए हैं। इसको आप लोग हरी चटनी या टमाटो सॉस किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और आप इसको किसी को बना के खिलाएंगे ना तो वो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेगा। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको एक पतौड़ दिखा रही हूँ। देखिए कितने अच्छे से ये फ्राई हुआ है, एकदम एक एक लेयर अच्छे से फ्राई हो गई है। और हाँ फ्रेंड, कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताइएगा कि आप लोग इसको क्या बोलते हैं और कौन-कौन इसको इस तरह से ट्राई कर चुका है। मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। तो आप लोगों को आज की ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक का बटन दबाना ना भूला करिए। और जो व्यूवर्स नए हो मेरे चैनल को ज़रूर ज़रूर से सब्सक्राइब कर लिया करिए। तो फिर जल्दी मिलते हैं एक मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।